जय माता रानी दोस्तों, आप सभी को नवरात्रों की ढेरों शुभकामनाएं। माता दुर्गा की कृपा हम पर और हमारे इस यूट्यूब परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे, इसी आशा के साथ में आज का हम ये वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत करने आए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हमें नवरात्र पूजन में किस किस बेसिक सामग्री की आवश्यकता होती है। तो आप जिस दिव्य दरबार के दर्शन कर रहे हैं ये हमारे नवरात्र पूजन का है। नवरात्र पूजन से संबंधित बहुत सारे वीडियो चैनल पे हैं, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए, नवरात्र पूजन के लिए सबसे पहले हमें माता रानी का कोई भी फोटो, विग्रह, मूर्ति जो भी आपके पास हो वो हमें चाहिए होता है। इसी के साथ में हमें गणेश जी की भी स्थापना करनी होती है। आप चाहें तो नवग्रह की स्थापना कर सकते हैं, षोडश मातृका की भी यहाँ पर स्थापना कर सकते हैं चावल से। साथ में दुर्गा सप्तशती, माता दुर्गा से संबंधित या फिर कोई भी अन्य धर्म ग्रंथ आप पूजा में रखें। धर्म ग्रंथ को इस प्रकार का जो स्टैंड आता है उस पर रखकर ही पढ़ें। एक हमें चौकी चाहिए, पटा चाहिए, दो तीन चौकी भी ले सकते हैं यदि आप भव्य दरबार का निर्माण कर रहे हैं। साथ में हमें लाल सवा मीटर कपड़ा चाहिए और ज्वारे उगाने के लिए एक मिट्टी का पात्र और कलश के लिए हमें या तो आप मिट्टी का पात्र ले लीजिएगा, नहीं तो आप किसी भी धातु का ले सकते हैं। और कलश के ऊपर रखने के लिए हमें एक पूर्ण पात्र भी चाहिए। तो देखिए, तांबे का ले सकते हैं या फिर आप इस तरीके से पीतल का या अष्ट धातु का जैसा भी वैसे ले सकते हैं। पान ज़रूर चढ़ाए जाते हैं माँ को, तो डेली एक पान लगेगा। आप अपनी सुविधा के अनुसार ला करके फ्रिज में रख लीजिए, पाँच सात जितने भी लाएँ। और कलश के लिए नारियल चाहिए, फूलों की माला, माता को गुड़हल के पुष्प अत्यधिक प्रिय होते हैं। गणेश जी के अर्पित करने के लिए दूर्वा यहाँ पर चाहिए। तो जो भी फूल आपको मिल जाए वो पूजा में आप सम्मिलित अवश्य करें। साथ में देखिए, कलश स्थापना के लिए हमें आम के पत्ते चाहिए। आम के पत्ते हों या अशोक के हों वो ले लीजिएगा। आप एक बंच में लगाएं इसमें, तो ताकि जो नवरात्र के जो पत्ते हैं कलश के वो काफ़ी दिन तक हरे भरे रहें। और यहाँ पर देखिए, अष्टदल कमल बनाने के लिए इस तरीके के आप चाहें तो कलरफुल चावल ले सकते हैं। ये एकदम से साबुत होने चाहिए, अक्षत होते हैं, या फिर आप इस तरीके से प्लेन चावल जो होते हैं ना उन्हें करीब करीब आधा किलो के करीब ये लगेंगे। और इसी के साथ में पूजन सामग्री में देखिए हमें यहाँ पर रोली चाहिए और पंचमेवा और यहाँ पर बताशे, लौंग बताशे का भोग लगता है माँ को। इस तरीके से लौंग आप ला करके रख लें, एकदम से साबुत वो लौंग होनी चाहिए। तो करीब पचास ग्राम के करीब लगेंगे लौंग और काले तिल। और यहाँ पर धूप चाहिए, धूप बत्ती जो होती है वो धूप करने के लिए। और यहाँ पर मिश्री ले लेंगे और गूगल और लोबान, इनकी धुनी ज़रूर दी जाती है। और देखिए यहाँ पर हम कुछ हल्दी की गांठें और कुछ सुपारी लेंगे, करीब करीब बीस पच्चीस सुपारी। और वो हमारी स्थापना के ऊपर है। जौ लेंगे, गेहूं भी हमारे यहाँ पे मिक्स करके बोए जाते हैं, दोनों ले लें, या फिर आप चाहें सप्तधान भी ले सकते हैं रोपने के लिए। जायफल लेंगे और मौली और कपूर, ये सामग्री हमें पूजा में लगेगी। और यहाँ पर देखिए आप संभरणी कप भी ला सकते हैं, हवन की सामग्री ले सकते हैं। साथ में हवन करने के लिए आप इस तरीके की आम की लकड़ी ले सकते हैं या फिर गाय के गोबर के उपले ले सकते हैं, या फिर जो भी गोबर के उपले आपको मिल जाएँ, ऑनलाइन भी अवेलेबल है आजकल तो, पूजा सामग्री शॉप पर भी मिल जाते हैं। ये तो मैंने अपने हाथों से खुद ही बनाए हैं, इसका वीडियो भी चैनल पर ऑलरेडी है, आप देख सकते हैं। साथ में शुद्ध देसी घी चाहिए, काफ़ी सारा एक किलो घी। और अगर तिल के तेल की आप जोत जला रहे हैं तो तिल का तेल ले लें, आप चाहें तो अखंड जोत भी प्रज्वलित कर सकते हैं। नवग्रह समिधा ले लें। पूजा के थाल में हमें देखिए यहाँ पर अखंड जोत के लिए एक बड़ा सा दीपक चाहिए, काफ़ी बड़ा सा दीपक अगर आप अखंड जोत प्रज्वलित कर रहे हैं। गंगाजल चाहिए, शहद चाहिए, अक्षत रोली, चंदन, हल्दी कुमकुम का चौकटा, जनेऊ, तीन जनेऊ और मौली और कच्चा सूत, कुशा, सिंदूर चाहिए ऑरेंज वाला, और चंदन यहाँ पर हमें चाहिए। माता के लिए लाल वाला सिंदूर भी चाहिए और एक दीपक डेली लगता है, अखंड जोत के साथ भी लगता है। इत्र, माचिस, तो ये सब पूजा की सामग्री पूजा के थाल में हमें चाहिए। साथ में काफ़ी सारी बातियाँ चाहिए। देखिए, क्योंकि मैं शाम के समय जब आरती करती हूँ तो पंचदीपिका से करती हूँ, तो काफ़ी सारी बातियों को मैं पहले ही घी में भिगो करके रख लेती हूँ। और एक बड़ी हमें बाती चाहिए अखंड जोत के लिए। साथ में मौसमी फल डेली भोग लगाया जाता है माँ को, मौसमी फल, मिठाई, मेवा जो भी हो, मिश्री आदि रख लें। श्रृंगार की सामग्री नवरात्र के किसी भी दिन एक किसी भी एक दिन माँ को चढ़ाई जाती है। दो चुनरी हम लेंगे, एक माँ के लिए और एक नारियल पे लपेटने के लिए। साथ में देखिए चैत्र नवरात्रि यदि आते हैं तब इस तरीके की ध्वजा ज़रूर घर पर हमें लगानी चाहिए, क्योंकि हिंदू नववर्ष इस दिन मनाया जाता है, तो पहले दिन हमें इस तरीके से ध्वजा अवश्य रूप से चढ़ानी चाहिए। पूजा में हमें हरी इलायची की भी आवश्यकता होती है और इसी के साथ में एक नारियल हम भोग प्रसाद के रूप में अर्पित करने के लिए भी लाते हैं। तो ये मैं बेसिक सामग्री आपको बता रही हूँ कि ये सब हमें सामग्री इस पूजन में लगती ही लगती है। इसके अलावा भी और बहुत सारी सामग्री होती है, आप चाहे तो इस सामग्री को जितना चाहे बढ़ा सकते हैं, जितना चाहे घटा सकते हैं। तो इस तरीके से हमें ये सामग्री की व्यवस्था पहले ही कर लेनी चाहिए। नवरात्र से एक दिन पहले ही सारी सामग्री की हम व्यवस्था कर लेंगे। सामग्री की क्या लिस्ट होती है उसका वीडियो रिसेंटली मैंने डाला है नवरात्र पूजन सामग्री की लिस्ट के बारे में, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण वो वीडियो है। नवरात्र पूजन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस की एक प्लेलिस्ट है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन वीडियोस को भी देख करके बहुत सारी महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।